हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, fintech guruji YouTube channel पर। And I am your host and today I am going to talk about Airtel payment bank. तो Airtel payment bank Airtel payment bank पर आज बात करने वाला हूं कि आप किस तरीके से उसे आप ऑनलाइन open कर सकते हैं, उसकी क्या क्या प्रोसेस होने वाली है, उसकी क्या क्या वैलिडेशन है और उसके क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसके बेसिस पर आप Airtel Payment Bank को open कर सकते हैं। Airtel payment bank open करने से पहले ये मैं बता दूं कि Airtel Payment Bank सभी के लिए है, मतलब आप Airtel के चाहे आप यूज़र हैं या नहीं, आप कोई भी सिम चलाते हैं उसके बावजूद भी आप Airtel Payment Bank को आप शुरू कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है क्योंकि Airtel Payment Bank से आप online money transfer, bank transfer, अपना पैसा स्टोरेज आप कर सकते हैं इसके अंदर में। और Airtel के अगर आप यूज़र हैं तो उससे और आपको डबल फ़ायदा मिलता है क्योंकि Airtel के अंदर में आपको जितनी भी बेनिफिट्स आपको मिलती हैं वो आपके डायरेक्टली बैंक अकाउंट में पहुँचा दिया जाता है। तो इस video में आज इसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से उसे आप ऑनलाइन अपने घर बैठे ही, मतलब अपने लैपटॉप या फिर अपने फ़ोन के ज़रिए ही आप open कर सकते हैं। इसे आप video में आज हम लोग देखेंगे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट भी चाहिए उसके लिए। तो आइए video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये रहा अपना गूगल क्रोम और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Airtel Payment Bank. अगर आप फ़ोन पर चलाते हैं तो आप फ़ोन का भी यही सेम प्रोसेस होने वाला है, तो दोनों का प्रोसेस सेम है। आप इस तरीके से आपको एक इंटरफेस देखने को मिलेगा Airtel Payment Bank. आप नहीं तो डायरेक्टली इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लॉगिन और रजिस्टर का बटन मिल रहा होगा, तो आपको यहाँ पर अगर आप पहली बार हैं तो आपको रजिस्टर करना है, अगर आप पहले खोल चुके हैं और तो यहाँ पर आपको लॉगिन का बटन open कर देना है। तो जैसा कि मैं पहली बार है तो रजिस्टर का बटन open कर देता हूँ। यहाँ पर मुझसे मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है और नीचे में कोई सिलेक्ट प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी मांगा जा रहा है, तो मैं यहाँ पर एक आइडेंटिटी अपना सेलेक्ट कर लूँगा। जैसे आइडेंटिटी में आ रहा है Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter I D और पासपोर्ट। तो इनमें से मैं जैसे आधार कार्ड को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अब बारी बारी से मैं सारी चीज़ों को यहाँ पर डाल देता हूँ। अब जैसे कि मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया, अब यहाँ पर मैं आधार नंबर अपना डाल देता हूँ। डालने के बाद यहाँ पर टिक का बटन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ नेक्स्ट का बटन है उससे पे आपको डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर आपके फ़ोन पर, जिस फ़ोन पर आपने डाला है, यहाँ पर आपसे ओ टी पी भेजा जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे एंटर कर देना है। तो जैसे ही आप ओ टी पी डाल करके कंफर्म करते हैं, आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने लगेगा। साइड में आपका नाम और सारा डिटेल आएगा और यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शन मिलने लगेंगे। क्विक लिंक्स के अंदर आप देख सकते हैं कि add balance, money transfer, cash withdrawal, cash drop, ऐसे बहुत सारे आपको सुविधाएं मिलते जा रही हैं। वहीं पर आपको मिलता है Open account का ऑप्शन। वहीं पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Open account का ऑप्शन मिल रहा है। उसी Open account वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप Open account वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपसे सवाल पूछा जाता है। तीन फेजेस में होता है, इंटर डिटेल, ऑथेंटिकेशन और कंप्लीटेड।
यहाँ पर आपसे पहला सवाल है, are you Indian national? तो यहाँ पर आप इंडियन नेशनल है कि नहीं, आपको यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते के साथ ही आपसे यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे सेंड ओ टी पी का बटन मिलेगा, सेंड ओ टी पी वाले बटन को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओ टी पी वाले बटन को क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको ओ टी पी आपके मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा, रजिस्टर मोबाइल नंबर पर। उसी रजिस्टर मोबाइल नंबर को यहाँ पर डाल करके प्रोसीड का बटन क्लिक कर दें। अब यहाँ पर आपका पहला फेज शुरू होता है, choose type of proof of identity. आपसे पहला आइडेंटिटी आपसे मांगा जाता है, तो आपको इसमें से कोई भी एक आइडेंटिटी को चूज़ कर लेना है। जैसे मैंने आधार नंबर चूज़ किया, अब यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर डाल दूंगा। अब यहाँ पर पूछा जाएगा do you have a PAN card, अगर है तो यस, नहीं है तो नो। जैसे मेरे पास है तो मैं यस वाले पे क्लिक करके यहाँ पर इंटर पैन नंबर पे पैन नंबर यहाँ पे डाल दूंगा। डालने के बाद नीचे प्रोसीड का बटन मिलता है, प्रोसीड वाले बटन को क्लिक करना है। ऊपर में टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, उसी टर्म्स एंड कंडीशन को क्लिक कर देना है। यहाँ पे place your finger on the scanner. अब यहाँ पे आपको समझना, अगर आप पीसी से कर रहे होंगे तो आपको एक स्कैनर लगाना पड़ेगा, अटैच करना पड़ेगा अपने पीसी से। अगर आप फ़ोन में होंगे तब आप डायरेक्टली फिंगर अटैच कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा है आपको फ़ोन में चलाने का और पीसी में अप्लाई करने का। तो बहुत कम ही के पास ऐसा हो सकता है कि स्कैनर होगा अपने घर पर, तो वो स्कैनर के इस्तेमाल से कर सकते हैं। नहीं तो अगर नहीं है तो आप फ़ोन के ज़रिए अगर आप करते हैं तो आपको आसानी के साथ आपका फिंगरप्रिंट ले लिया जाएगा। तो यहाँ पे अपने उंगली को स्कैन कर लेना है। जब आपका फिंगरप्रिंट स्कैन हो जाएगा तो आपको बहुत जितनी भी डिटेल्स आपके द्वारा दी गई हैं, मतलब आधार का, वो आपके फिंगरप्रिंट से वो सारा लोड हो जाएगा, क्योंकि आपका फिंगरप्रिंट आधार में दिया ही हुआ रहता है, तो वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे शो होने लगता है। इसी के साथ आपको जब नीचे आएंगे यहाँ तो आपसे house number, street name, locality और लैंडमार्क आपसे पूरा एड्रेस मांगा जाता है। तो आपको correspondence address is same as above, अगर नहीं है तो चेंज कर दे, अगर है तो आपको सिंपली टिक करके प्रोसीड का बटन क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड करते हैं, यहाँ पे आपसे दूसरे डिटेल्स है उसको मांगा जाता है, father's name, mother's name, occupation, आपको बारी बारी से जितनी भी डिटेल हैं सारी डिटेल्स को यहाँ पे भर देना है। यहाँ पे नीचे का प्रोसीड का बटन मिलेगा, उसी प्रोसीड के बटन को क्लिक करते ही आपको अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा, do you have a nominee. अगर आपके पास कोई नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो यस करें, नहीं है तो नो करें। अगर आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो नॉमिनी का first name, middle name, nominee last name, अगर ये सारी चीज़ें आपको बारी बारी से डाल देनी है। सारी चीज़ें डालने के बाद आपको एड्रेस मांगा जाता है, एड्रेस अगर सेम है तो उसको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आप आपसे प्रोसीड का बटन दबाते ही आपके टर्म्स एंड कंडीशन मांगा जाएगा, उन दोनों को यहाँ पे फिर से टिक कर देना है और प्रोसीड का बटन क्लिक कर देना है। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और छूट रहा है कि enter amount to be deposited, कितना अमाउंट आप जो है पहले डिपॉजिट करना चाहते हैं अपने इसमें, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ तक यहाँ पे मैक्सिमम। उससे अलावा अगर आप करना चाहते हैं तो टू थाउजेंड, जैसे मैं यहाँ पे टू थाउजेंड डिपॉजिट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे टू थाउजेंड अप्लाई करके, मतलब लिख करके मैं यहाँ पे प्रोसीड कर दूँगा। अब यहाँ पे मेरा जितने भी डिटेल्स है वो सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखने लगेगी। यहाँ पे नीचे आपको वेरीफाई डिटेल्स एंड ऑथेंटिकेट का ऑप्शन मिलता है, उसी वेरीफाई डिटेल्स एंड ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है।
क्लिक करते के साथ ही यहाँ पे एम पिन मुझसे मांगा जाएगा, मैं यहाँ पे अपना एम पिन डाल दूँगा। एम पिन मुझे बैंक के साथ ही मिलता है तो बैंक में उसी को डाल दूँगा। यहाँ पर मुझसे अकाउंट का यहाँ पर डिक्लेरेशन मांगा जाएगा तो मैं अकाउंट का डिक्लेरेशन को यहाँ पर टिक कर दूँगा। नीचे फिर से टर्म्स एंड कंडीशन उसको भी टिक कर दूँगा और प्रोसीड का बटन डाल दूँगा। यहाँ पे फिर से place your finger on the scanner का ऑप्शन आपको मिलता है। तो सेम प्रोसीजर, अगर आपके पास स्कैनर है तो स्कैनर के जरिए करें, नहीं तो आप फ़ोन के जरिए आसानी से कर सकते हैं। क्या आप गवर्नमेंट सब्सिडीज़ जो मिलती हैं उसके जैसे गैस वगैरह मिलता है तो आप लेना चाहते हैं, इसमें डालना चाहते हैं या नहीं, तो आप अगर नहीं करना चाहते तो नो, नहीं तो यस में, तो यस में आपको क्लिक कर देना है। और इसी के साथ आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर आएगा और डिस्क्लेमर को पढ़ करके आपको यहाँ पे ओके का बटन नीचे मिलता है, उस ओके वाले बटन को आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इसी के साथ आपका जो account opening का जो प्रोसेस है वो पूरा हो चुका है और यहाँ पर आपका अकाउंट भी open हो चुका है। बस यही प्रोसेस है जिसको आपको करना होता है और इसी करने के बाद ही आपका अकाउंट जो है Airtel Payment Bank में open हो जाता है। अब इसी के साथ आप कैश डिपॉजिट, कैश विड्रॉल, आप सारे प्रोसेस यहाँ पे कर सकते हैं। कैश विड्रॉल अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालें जो शुरू में डाले थे। फ़ोन नंबर डालने के बाद जितना जितना अमाउंट आप डिपॉजिट करना चाहते हैं, उतने विड्रॉल करना चाहते हैं तो उतना आप अमाउंट डाल दें और उसके बाद प्रोसीड का बटन है, उस प्रोसीड के बटन को क्लिक कर दें। यहाँ पर आपका स्कैनर आएगा, स्कैन कर लें। इसी के साथ आपका कैश विड्रॉल जो है वन थाउजेंड वो सक्सेसफुली डन कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर मैं एंड करता हूँ। होप करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।